आज हम लोग n ke uccharan ke niyam जानेंगे। बिल्कुल एम की तरह इसे भी n कहते हैं, एन नहीं कहते हैं। n ko Hindi में न कहते हैं। देखिए हिंदी का न जो होता है, लेकिन याद रहे न नहीं पढ़ेंगे, न पढ़ेंगे, नेजल साउंड आएगा न, जैसे नाइस, नियर। n को कब न, ड़, अंग या अड़ पढ़ा जाए, इसका डिस्कशन हम वीडियो में करेंगे। साथ ही साथ हम सबको ये भी पता है कि n एक कॉन्सोनेंट लेटर है और ये English alphabet का चौदहवां लेटर है। आइए देखते हैं n और डबल n में क्या फर्क है। देखिए किसी भी वर्ड के बीच में अगर डबल n आता है तो उसे हम न के बदले न पढ़ेंगे, सिंपल। जैसे डिनर, डिनर नहीं होगा, डिनर। फन्नी नहीं, फनी। चैनल नहीं, चैनल, है ना। और देखते हैं n kab silent hota hai. जिन शब्दों के अंत में एम एन आता है तब इसमें n silent रहता है, यानी कि n के पहले अगर एम है तो n silent रहता है। जैसे ऑटम, देखिए इसमें n के पहले एम है इसलिए n silent है। ऑटम, ऑटम इज पतझड़। कॉलम, कॉलम में भी देखिए n के पहले एम है इसलिए n silent है। कॉलम इज स्तंभ होता है। सॉलम, सॉलम इज गंभीर। वैसे ही है कंडेम, कंडेम में भी लास्ट में एम एन है इसलिए n silent है। कंडेम मीन्स होता है निंदा करना। English alphabet का पंद्रहवां लेटर वो है। देखिए ओ को कब ओ, अ या ओ या ऊ पढ़ा जाए, और साथ ही साथ इससे रिलेटेड ओ या ओ ए, ओ यू, ओ आई, ओ ओ यानी double O, O N, O R या ओ डब्ल्यू को क्या पढ़ते हैं, ओ से रिलेटेड उच्चारण के क्या-क्या नियम हैं, इन सब का डिस्कशन हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे ही English alphabet के उच्चारण के नियम लेकर हम रोजाना आते हैं। धन्यवाद दोस्तों।